Welcome welcome in education news only YouTube channel. Friends, आज है 19 अप्रैल 2024 और आज का एक छोटा सा एनालिसिस जो है sbi clerk 2024 की, यानी जो तेईस चौबीस एग्ज़ाम है, उसकी कट ऑफ के बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ आपके रिजल्ट की लेटेस्ट अपडेट पर भी काम करेंगे कि अब तक की आपकी रिजल्ट को लेकर क्या स्टेटस है और सभी राज्य जो भी स्टेट वाइज आप कट ऑफ देखना चाहते हैं तो हम सभी राज्य की कट ऑफ बता देंगे, आपको एक सेफ स्कोर बता देंगे। क्योंकि देखिए सेक्शन वाइज कट ऑफ इसकी जारी होती नहीं है, तो हम बिल्कुल एक शानदार कट ऑफ आपको बताने वाले हैं। आप किसी भी स्टेट से हैं तो वीडियो छोटा ही है, प्लीज़ आप पूरा देखें ताकि आपको आपकी कट ऑफ मिल जाए। अब देखिए जो आपका रिजल्ट है वो कब तक आने वाला है, तो फ्रेंड्स देखिए आपका जो एग्ज़ाम हुआ था वो शिफ्टों में हुआ था, 25 फरवरी और 4 मार्च तक आपका एग्ज़ाम हुआ था। तो 25 फरवरी को दो शिफ्ट में हुआ और 4 मार्च को एक शिफ्ट में, यानी टोटल आपके तीन शिफ्टों में एग्जाम हुआ है। तो यहाँ पर इनकी जो कट ऑफ है वो क्या पहुँच सकती है, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूँ कि 25 फरवरी की मात्र जो सेकेंड शिफ्ट थी ना वो ही टफ थी, तो वहाँ पर जो नॉर्मलाइजेशन होगा वहाँ पे उन बच्चों को फ़ायदा मिल जाएगा जिनके पेपर ख़राब हुआ है। तो सबसे पहले मैं आपको एक सेफ स्कोर बता देता हूँ। अगर आप 25 फरवरी की पहले शिफ्ट देने गए थे तो उस शिफ्ट के लिए जो स्कोर रहेगा सेफ स्कोर 80 से 90 के बीच में रहेगा और इसके सेकंड शिफ्ट का जो स्कोर रहेगा वो 70 और 80 के बीच में रहेगा। और 4 मार्च को जो पहली शिफ्ट है उसका भी स्कोर 80 से 90 के बीच में जाने वाला है। लेकिन हम स्टेट वाइज बात करें तो उसके हिसाब से देखना पड़ेगा। पेपर का लेवल ओवरऑल मॉडरेट लेवल ही था, तो स्कोर 75 से 90 के बीच में लगभग हो ही रहा था सबका क्वेश्चन। तो हम सबसे पहले स्टेट की बात करते हैं अंडमान के बारे में। अंडमान निकोबार का जो कट ऑफ है वो 55 से अट्ठावन के बीच में रहने वाला है। अरुणाचल प्रदेश का कट ऑफ 56 से लगाकर 60 के बीच में, असम का कट ऑफ 72 से 76 के बीच में, छत्तीसगढ़ का कट ऑफ 77 से 82 के बीच में जा सकता है, दिल्ली का कट ऑफ 73 से 78 के बीच में जा सकता है, गुजरात का कट ऑफ 70 से लगाकर 75 के बीच में जा सकता है। वही अगर हम हरियाणा की बात करें तो 84 से लगाकर 88 के बीच में कट ऑफ बन सकती है। और अगर हम हिमाचल प्रदेश की बात करें तो 85 से लगाकर 88 के बीच में कट ऑफ जा सकती है। अगर हम बात करें जम्मू कश्मीर के बारे में तो 74 से 79 के बीच में कट ऑफ जा सकती है। 62 से लगाकर 67 तक झारखंड की कट ऑफ जा सकती है। कर्नाटका की कट ऑफ 70 से 74 के बीच में जा सकती है। अगर हम एमपी की बात करें तो इनका कट ऑफ 78 से 84 की रेंज में रहने वाला है। अगर हम महाराष्ट्र की बात करें तो 76 से लगाकर 80 के बीच में कट ऑफ रहेगा। मणिपुर का कट ऑफ 70 से लगाकर 74 के बीच में। अगर बात करें हम उड़ीसा के लिए तो 78 से 83, पंजाब के लिए 85 से 86 और राजस्थान के लिए 80 से चौरासी के बीच में कट ऑफ रहेगी। सिक्किम की बात करें तो 68 से लगाकर 72 के बीच में और तमिलनाडु की बात करें तो 79 से 83 के बीच में, तेलंगाना की बात करें तो 79 से 73 के बीच में, यूपी की बात करें तो 86 से लगाकर 86 के बीच में और उत्तराखंड की भी यही रहेगी। वेस्ट बंगाल की बात करें तो इनका कट ऑफ भी 80 और चौरासी के बीच में ही रहने वाला है। Thank you friends.